Hi hello friends, welcome to my new video. तो फ्रेंड्स, जहां BTS member इतने ज़्यादा पॉपुलर होने के साथ साथ यूथ के लिए एक इंस्पिरेशन भी हैं और जो हमेशा ही अपने इंस्पायरिंग फुल सॉन्ग से हमें हमारे सक्सेस के लिए अप्रिसिएट करते रहते हैं, वहीं दूसरी तरफ हेटर्स किसी न किसी बात को लेकर हमेशा ही उनके लिए अपने हेट्स को आर्मी के बीच शेयर करते रहते हैं और उनके हेट्स कभी कभी इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि वो सारे ही लिमिट को क्रॉस भी कर देते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि आर्मीज उनके फालतू रूमर्स को रियल मान लेती है, जिसकी वजह से आर्मी BTS से बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाती है, जिससे BTS member भी फ्रस्ट्रेट और परेशान हो जाते हैं और कई बार वो इमोशनल होकर रो भी देते हैं, क्योंकि वो कभी भी अपनी आर्मी को हर्ट नहीं करना चाहते और कभी भी जानबूझकर ऐसा कोई भी काम नहीं करते जिससे उनकी आर्मी दुखी हो, क्योंकि वो अपने आर्मी से हमेशा ही जुड़े रहना चाहती है। और इसी तरह हमेशा जुड़े रहने के लिए कुछ साल पहले ही BTS के एक मेंबर ने एक ऐसा वर्ड BTS armies को दिया जो आज तक BTS की हर आर्मी BTS member के लिए और BTS member अपने आर्मी के लिए यूज करती है। और इसी वर्ड की ताकत इतनी ज़्यादा है जिससे आज BTS हर सक्सेस को अचीव कर रहे हैं और सक्सेस ही नहीं, दुनिया की करोड़ों आर्मी के दिल पे राज भी कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, BTS की किस मेंबर ने ऐसा कौन सा मैजिकल वर्ड दिया जिसकी वजह से उन्होंने इतने सक्सेस को पाया है? अगर आप भी जानना चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन दोनों में उस वीडियो के लिंक को ऐड कर दिया है, आप वहां से BTS के मैजिकल वर्ड वाले वीडियो को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी कुछ टाइम पहले ही BTS के सारे मेंबर्स ने अपने 7 नंबर के फ्रेंडशिप टैटू को बनवाया है और BTS के 6 मेंबर ने तो इसे शो भी कर दिया है। लेकिन फ्रेंड्स, जहां BTS के सारे मेंबर अपने फ्रेंडशिप टैटू से पूरी तरह सेटिस्फाई और खुश भी हैं, वहीं दूसरी तरफ Jimin अपने फ्रेंडशिप टैटू को लेकर बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटेड थे, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि उन्होंने गलत जगह टैटू करा लिया है और उनका टैटू बहुत ही छोटा है, जो ऐसे जगह है जहां किसी को भी दिखाई नहीं दे रहा है। और इसी बात को लेकर Jimin बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड थे, जिसके बाद Jimin ने we live पर लाइव स्ट्रीमिंग करके अपने आर्मीज के साथ अपने टैटू को लेकर डिसअपॉइंटिंग बातों को शेयर किया और उसी टाइम वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल भी हो गए, जिसके बाद उनकी आर्मीज ने सोशल मीडिया के थ्रू उन्हें कंसोल करते हुए उनके लिए सपोर्टिंग वर्ड बोले और Jimin के लिए अपने प्यार को भी शो किया। और जैसा कि हम सबको पता ही है कि हाइप ने कुछ टाइम पहले ये अनाउंस किया था कि BTS के ऑफिशियल YouTube channel Bangtan TV पर हर सैटरडे को किसी न किसी एक BTS member से रिलेटेड वीलॉग को आर्मी के साथ शेयर किया जाएगा। तो जैसा कि अभी पिछले 2 वीक से वी और जे-होप का वीलॉग आया था, तो वहीं बीते सैटरडे को Jimin का वीलॉग वीडियो भी आया है, जिसमें Jimin ने अपने हाथों से एक ब्रेसलेट बनाया था और जिसमें उन्होंने अपने आर्मीज के साथ अपने फीलिंग्स को भी शेयर किया था।
Jimin vlog video में काफ़ी बार ये कहते हुए दिखाई भी दिए कि मुझे बहुत ही ज़्यादा अलोन फील हो रहा है, क्योंकि इससे पहले Jimin ने जितनी बार भी शूटिंग की है वो BTS members के साथ ही की है और इसीलिए वो इस बार बहुत ज़्यादा नर्वस फील कर रहे थे। और सबसे बड़ी बात कि उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें बहुत ही ज़्यादा अजीब लग रहा है कि वो अपने वीडियो को खुद ही शूट कर रहे हैं, क्योंकि ये पहली बार है कि वो ऐसा काम कर रहे हैं जिससे उन्हें बहुत ही ज़्यादा वियर्ड फील हो रहा था। और उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें BTS members की बहुत ही ज़्यादा याद आ रही है। ब्रेसलेट बनाते हुए उन्होंने ये कहा कि मुझे उस टाइम की याद आ रही है जब सारे BTS members के साथ मैं भी मिट्टी के बर्तन बना रहा था। और इस तरह Jimin ने अपने वीलॉग को आर्मीज के साथ शेयर करके थोड़े खुशी हुए थे कि जिसके बाद हेटर्स को Jimin की ये खुशी देखी नहीं गई और Jimin को हेटर्स ने जमकर ट्रोल करना और हेट करना शुरू कर दिया और उन पे बहुत सारे एलिगेंस भी लगाए गए। तो वहीं एक बार फिर से Jimin की डेटिंग की बात सामने आ रही है। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी Jimin को हेटर्स ने क्यों ट्रोल किया और उन पे क्या एलिगेंस लगाए जानना चाहते हैं तो मेरे वीडियो को देख सकते हैं। आपको मेरे कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के लिंक मिल जाएंगे।
तो फ्रेंड्स, जहां BTS के मेंबर्स अपने कंपनी के हर रूल को फॉलो करते हुए इतने बाउंडेशन में रहते हैं और अपने आर्मीज की खुशी का भी ध्यान रखते हुए वो किसी भी फीमेल के क्लोज नहीं आते हैं, लेकिन फिर भी किसी न किसी फीमेल्स के साथ उन्हें जोड़कर उनके डेटिंग र्यूमर ही वायरल होने लगते हैं। और जिसके बाद कभी-कभी BTS member V live पर लाइव स्ट्रीमिंग करके अपने डेटिंग र्यूमर्स को डिनाई करते हैं, तो कभी वो we live पर लाइव स्ट्रीमिंग करके अपने गुस्से को भी शो करते हैं। और जब इन सब से भी बात नहीं बनती है तो खुद BTS की कंपनी बिग हिट को ऑफिशियली स्टेटमेंट देनी पड़ती है। ऐसे ही एक बार बहुत ही बड़े कंपनी की लड़की के साथ डेटिंग की बात को लेकर BTS जी ने एक बार लाइव स्ट्रीमिंग करके आर्मीज को अपने गुस्से को शो करते हुए बहुत कुछ बोला भी था। और फिर बिग हिट ने भी ऑफिशियली we के डेटिंग को लेकर अपने स्टेटमेंट को जारी किया था। तो फ्रेंड्स, अगर मैं इस वीडियो के बारे में बताने लगूंगी तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी और इसीलिए इस वीडियो के लिंक को भी मैंने अपने कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, आप चाहो तो देख सकते हो।
और अब ऐसे ही BTS member Jimin को लेकर एक न्यूज़ बहुत ही तेज़ी से वायरल हो रही है और ऐसा बताया जा रहा है कि Jimin सॉन्ग दायुन नाम के एक एक्ट्रेस को डेट कर रहे हैं और इसको लेकर ऑनलाइन कमेटी नेटपैन के पास Jimin और सॉन्ग दायुन के डेटिंग से रिलेटेड बहुत सारे proof भी हैं जिन्हें उन्होंने पोस्ट भी किया। और इस पोस्ट में उन्होंने बताया कि Jimin और सॉन्ग दायुन ने एक ही दिन एक ही डेट 29 जून को एक ही जैसे इयररिंग पहना था,
जिसके बाद फिर एक बार 8 जुलाई को उन दोनों की 4 मिनट के डिफरेंस में अपने इंस्टाग्राम पर स्टोरी को शेयर किया था। सॉन्ग दायून ने 4 बजे स्टोरी डाली, वहीं Jimin ने 4:04 पर अपने स्टोरी को पोस्ट किया था। और उन्होंने ये भी बताया कि Jimin को उनके को मेंबर के एक गेम में देखा गया था, जहां सॉन्ग दायून भी उस गेम को उसी दिन अटेंड करने पहुंची थी और उन्होंने वहां के अपने फोटोज को भी शेयर किया था। नेटिजन्स ने ये भी क्लेम किया कि सॉन्ग दायून ने एलाइड मूवी को भी देखा है, जिसे Jimin ने एक बार सजेस्ट किया था। इसी तरह उन्होंने ये भी बताया कि Jimin ने एक बार अपने पेट के नाम को लेकर अपने आर्मी से पूछा था और जिसके बाद इस एक्ट्रेस ने भी इसी बात को अपने इंस्टाग्राम स्टोरी के थ्रू अपने फैंस से पूछा था। और एक बार सॉन्ग दायून ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर 13 अक्टूबर को हाईलाइट करते हुए अपने फैंस से क्वेश्चन आंसर सेशन को किया था। और जैसे कि BTS के सारे मेंबर्स और आर्मीज को ये पता ही है कि 13 अक्टूबर को हमारे Jimin का बर्थडे है, तो इसीलिए इन दोनों की डेटिंग रूमर कुछ लोगों को सच भी लगने लगी। और इसी तरह उन्हें एक बार BTS के लास्ट कंसर्ट के दौरान जमसिक ओलंपिक स्टेडियम में भी देखा गया था। इसके साथ ही नेटिजन्स ने ये भी ध्यान दिया कि साउथ कोरियन कॉमेडियन जो सेहू ने सारे BTS member में से Jimin को ही फॉलो किया है और अब वो सॉन्ग दायून को भी फॉलो कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात तो नेटिजन्स ने ये देखी है कि जब भी आप गूगल पर सॉन्ग दायून सर्च करेंगे तो उसके साथ Jimin लिखा हुआ कीवर्ड भी आ जाएगा, जो कि नेटिजन्स को सबसे ज़्यादा शॉकिंग बात लगी। और उन्होंने ऐसे ही कई सारे proof को भी रखा, जिससे आर्मीज ने भी डेटिंग के इस रूमर को सच मानना शुरू कर दिया। इसके बाद गूगल से जुड़ी इस न्यूज़ को सुनने के बाद बहुत सारे आर्मीज ने भी ये करके देखा तो उन्हें भी ये शॉकिंग शॉकिंग चीज़ देखने को मिली। हालांकि फ्रेंड्स, नेटपैन ने बाद में इस पोस्ट को डिलीट कर दिया। तो फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है कि Jimin और सॉन्ग दायून की ये डेटिंग की बात सच है या नहीं, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा BTS के आगे लेटेस्ट न्यूज़ को जानने के लिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।